भारतीय संस्कृति में किसी भी कार्य के लिए एक शुभ मुहूर्त देखा जाता है। ज्यादातर ज्योतिषीय गणना के अंतर्गत ही शादी विवाह होते हैं, लेकिन रविवार को भड़ली नवमी के दिन ब्रजमंडल में जमकर शादियाँ हुई। हालाँकि तेज बरसात ने सभी शादियों का मजा किरकिरा कर दिया। इसी अनसूझे साये के बाद अब देव उठनी एकादशी के बाद ही शुभ कार्य शुरू हो सकते हैं।
हिंदू धर्म में किसी भी कार्य से पहले शुभ मुहूर्त जरूर होता है। फिर बात हो शादी विवाह की, उसके लिए साल भर में कुछ चुनिंदा तारीखें कैलेंडर में होती हैं, जो कि हिंदू पंचांग में ज्योतिषाचार्य द्वारा बताई जाती हैं। हालाँकि एक दिन ऐसा भी आता है जब आप बिना किसी पंडित या ज्योतिष से पूछे बिना ही शादी या कोई शुभ कार्य कर सकते हैं। इसे भड़ली नवमी के नाम से जाना जाता है, जो कि आज के दिन पड़ी। इस दिन अबूझ मुहूर्त होने के कारण बिना मुहूर्त देखे विवाह की रस्में निभाई जाती हैं। हालाँकि ऐसा नहीं है भड़ली नवमी ही एकमात्र दिन हो जब आप शुभ कार्यों को बिना किसी मुहूर्त या ब्राह्मण के परामर्श के शुभ कार्य या शादी करा सकते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार भड़ली नवमी के अलावा साल भर में बसंत पंचमी, फागुन मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि, रामनवमी, जानकी नवमी, वैशाख माह में भी आप शुभ कार्य करा सकते हैं। दरअसल गुप्त नवरात्रि में जिस नवमी तिथि को समाप्त होते हैं उसे भड़ली नवमी कहा जाता है। यह आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को पड़ती है। उत्तर भारतीय इलाकों में मान्यता है कि भड़ली नवमी शादी जैसे शुभ संस्कार के लिए एक अबूझ मुहूर्त है। इसके दो दिन बाद ही देवशयनी एकादशी पड़ती है, जिसके दौरान लगातार चार महीने तक कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जा सकते हैं। चार माह बाद देव उठनी एकादशी के बाद ही आप किसी शुभ कार्य को कर सकते हैं।
भारतवर्ष में अनेक परंपराएँ हैं, अनेक विधाएँ हैं, उन्हीं में से एक है शादी की परंपरा। शादी जो होती है वो मुहूर्त के हिसाब से होती है, लेकिन ज्योतिष गणना के अनुसार या ये कहें समय चक्र के अनुसार एक दिन ऐसा भी होता है जहाँ कोई मुहूर्त काम नहीं करता, सीधे तौर पर शादी हो जाती है, जिसे कहते हैं बढ़ैया नवमी, यानी बढ़ैया नवमी भी ग्रामीण भाषा में उसे बोला जाता है। इसके साथ साथ और शुद्ध कर लें तो बोला जाता है अनसूझे साय, जहाँ पर कि जब कोई साया यानी कोई भी शादी नहीं सूझ रही हो तो वो शादी हो जाती है आज के दिन, जिसे अनसुए साय कहते हैं, यानी अनसूझे। तो आज अनसूझे साय का मथुरा जनपद के साथ साथ संपूर्ण भारत में बंद होने जा रहे हैं अनसूझे साय, यानी आज लास्ट शादियां हैं और लास्ट शादियों को लेकर के चारों तरफ जो छोटे मोटे गेस्ट हाउस हैं उन सब में साज सज्जा की गई। इसके साथ साथ कोविड नाइन्टीन का भी प्रयोग किया जा रहा है। लोग मान रहे हैं जिस तरह से पूर्व में बारातों के ढेर हुआ करते थे, बारातें हुआ करती थी, लोग बाराती बहुत ज़्यादा संख्या में हुआ करते थे, अब वो नहीं है, वो मात्र अब केवल फॉर्मेलिटी नजर आती हैं। कुल मिला के कह सकते हैं कि ब्रजमंडल में अब अनसूझे साय के साथ साथ कुछ माह के लिए शादियां रुक जाएंगी। अपने साथी विजय के साथ रवि यादव।